तो अगर आप एक indianbank की कस्टमर हो तो आपको पता है indianbank की तरफ से एक न्यू एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है, उसका नाम है Indsmart. तो पिछले वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप Indsmart एप्लीकेशन के अंदर registration कर सकते हो, लेकिन उस वीडियो के अंदर काफ़ी सारे लोगों ने कॉमेंट किया है कि वो लोग Indsmart एप्लीकेशन के अंदर login नहीं कर पा रहे, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम को फेस कर रहा है जिसकी वजह से वो लोग इसके अंदर registration नहीं कर पा रहे हैं। Registration हो गया है तो उसके अंदर login नहीं कर पा रहे हैं। तो इस तरह का प्रॉब्लम आपके साथ भी हो रहा है तो आप उसको किस तरह से सॉल्व कर सकते हो वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको जो करना है, आपको आपकी जो Indsmart एप्लीकेशन है, अगर आपने पहले से registration कर लिया था, उसके बाद कुछ कारणवश तो आपकी जो एप्लीकेशन है उसके अंदर से आप लॉग आउट कर लिया था, उसके बाद दोबारा आप login करने जाते हो तो वहाँ पर login नहीं कर पा रहे हो, तो उस सिचुएशन पे आपको जो करना है, सबसे पहले आपको आपकी जो एप्लीकेशन है आपको इसको आपको अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल आपकी डिवाइस से आपको इसे अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद आपको दोबारा आपकी फ़ोन के अंदर जो प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर के अंदर जाना है। प्ले स्टोर के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है Indsmart लिख के। जैसे ही सर्च करोगे तो indianbank की जो ये एप्लीकेशन है वो आपके पास आ जाएगा। आपको इसे दोबारा आपको इसे ओपन करके आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। तो ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को फॉलो करके आप यहाँ पे काम को करोगे तो 99% जो है आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। लेकिन फिर भी आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं होता है तो उस टाइम पे आपको क्या करना पड़ेगा जिसकी वजह से आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, उसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह का प्रॉब्लम फिर भी आपके साथ होता है तो उसका सॉल्यूशन मैंने आपको इस वीडियो की लास्ट में बताया है। तो आपकी फ़ोन के अंदर दोबारा ये इंस्टॉल होने के बाद आपको सिंपल से इसे ओपन करना है। अभी यहाँ पे आपको जो करना है, आपको यहाँ पे सबसे पहले registration करना है। अगर आप registration पहले से करके भी रखे हो फिर भी आपको यहाँ पे registration ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, और आप यहाँ पे पहले दफ़ा आ रहे हो तो उस टाइम पे तो आपको यहाँ पे registration बटन के ऊपर क्लिक करना ही है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे इस तरह से कुछ टर्म्स एंड कंडीशन आ जाएगा। आपको यहाँ पे एक एक करके यहाँ पे जो टर्म्स एंड कंडीशन है इसको आपको इस तरह से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ चाहो तो आप इन सभी चीज़ों को एक बार पढ़ सकते हो या फिर ना भी पढ़ सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको इसके बाद आपको यहाँ पे I agree के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही I agree के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास इस तरह से एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि आपको आपकी फ़ोन के अंदर जो लोकेशन है उस ऑप्शन को आपको यहाँ पे इनेबल करना है, नहीं तो आप यहाँ पे इस एप्लीकेशन के अंदर आप नहीं जा पाओगे। तो आपको यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक करना है और आपकी फ़ोन के अंदर जो लोकेशन ऑप्शन है आपको इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आपको यहाँ से एक बार बैक करना है। बैक करने के बाद आपको यहाँ पे जो ऑप्शन है इसको आपको अलाउ करना है। जैसे ही अलाउ करोगे दोबारा आप उसी पेज पे आ जाओगे। पहले पेज पे आपको यहाँ पे I agree के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही I agree के ऊपर क्लिक करोगे अभी आपके पास इस तरह से एक पेज आ जाएगा। अभी आपको यहाँ पे जो करना है, आपकी जो indianbank के अंदर जो या फिर इलाहाबाद बैंक के अंदर जो आपकी सी I F number है उस नंबर को आपको यहाँ पे टाइप करना है, या फिर आपकी जो मोबाइल नंबर है जो मोबाइल नंबर आपकी indianbank के साथ लिंक है उस मोबाइल नंबर आप यहाँ पे मोबाइल ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपनी जो मोबाइल नंबर है उसको आपको यहाँ पे टाइप करके आप register नाउ के ऊपर क्लिक करना है। तो मेरे पास यहाँ पे सी I F number है, मैं यहाँ पे C I F number type कर देता हूँ। अगर आपको पता नहीं है आपकी सी I F number क्या है तो आप यहाँ पे नो योर सी I F आप इसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे अपनी जो आधार नंबर है वो टाइप करना। उसके बाद आपकी जो बैंक के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर को टाइप करके आपको यहाँ पे वैलिडेट के ऊपर क्लिक करना है। तो आपकी मोबाइल के अंदर एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को डाल के आप बड़ी आसानी से आपकी जो सी I F number है उसे आप पता कर सकते हो। और ये सब कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आपके पास आपकी indianbank की जो पासबुक है वो आपके पास है तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा आपकी जो सी I F number है। तो मेरे पास सी I F number पहले से है तो मैं यहाँ से बैक करता हूँ। तो यहाँ पे आप सी I F number या फिर मोबाइल नंबर कुछ भी डाल के आपको यहाँ पे register नाउ के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही register नाउ के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे अलाउ के ऊपर क्लिक करना है, दोबारा अलाउ के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपकी जो मोबाइल नंबर आपकी उस बैंक के साथ लिंक है उस मोबाइल नंबर को आपकी आपकी फ़ोन के अंदर ही लगा के रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से एक ऑटोमेटिक मैसेज आपके फ़ोन से सेंड किया जाएगा। तो आपको यहाँ पे सेंड एस एम एस इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको एक चीज़ को ध्यान में रखना है, आपकी मोबाइल नंबर के अंदर, आपकी मोबाइल के अंदर अनलिमिटेड कोई ना कोई प्लान एक्टिव होना चाहिए, नहीं तो ये जो प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं होगा। तो आपको यहाँ पे कुछ टाइम वेट करना है जब तक यहाँ पे ये जो प्रोसेस है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली कंप्लीट नहीं होता है तब तक। जैसे ही कंप्लीट होता है तो आपकी register मोबाइल के अंदर एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा आपकी फ़ोन के अंदर और आपको यहाँ पे नीचे की तरफ जो ओके वाला बटन है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख पाओगे, अगर आप पहले टाइम पे, पहले टाइम पे आपने एक बार यहाँ पे registration करके रखा था, उसके बाद कुछ प्रॉब्लम की वजह से आप यहाँ पे login नहीं कर पा रहे थे, तो उस टाइम पे ऑटोमेटिक आपके पास यहाँ पे आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे ऑन हो जाएगा। अगर आप पहले टाइम पे आप यहाँ पे registration नहीं करके रखे थे, आप पहले दफ़ा आप registration करना चाहते हो तो उस टाइम पे आपको किस तरह से इसके बाद आने वाला प्रोसेस किस तरह से करना है उसके ऊपर पहले से डेडिकेटेड वीडियो चलाने के ऊपर है, आप चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हो। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। इसके बाद अगर आपके पास भी इस तरह का पेज ओपन हो चुका है तो इसके बाद आप अपने फिंगरप्रिंट या फिर जो login पासवर्ड आपने सेट किया था इस एप्लीकेशन के अंदर login करने के लिए, उस पासवर्ड को आपको यहाँ पे एंटर करके आपको यहाँ पे एप्लीकेशन के अंदर login कर लेना है। तो जैसे आप पासवर्ड को एंटर करोगे तो आप यहाँ पे देख पाओगे आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे इस तरह से ओपन हो चुका है। और इसके बाद आप यहाँ पे आपके पास पूरा का पूरा जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके पास आ जाएगा, आप यहाँ पे इसे अलाउ कर देना। उसके बाद आपके पास यहाँ पे एक ही जगह पे आपकी जो करेंट सेविंग अकाउंट है प्लस आपकी जो सीसी यानी कि करेंट अकाउंट है, आपकी जो डिपॉजिट अकाउंट है, लोन अकाउंट कोई है, तो सब कुछ की बैलेंस आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद या फिर आप यहाँ पे इस तरफ स्लाइड करके भी आप यहाँ पे अपनी अकाउंट्स के बारे में पता कर सकते हो। इसके अलावा आप यहाँ पे नीचे की तरफ बहुत ही ऐसे ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ पे अपनी अकाउंट की डिटेल्स चेक कर सकते हो, स्टेटमेंट देख सकते हो, एम पासबुक देख सकते हो, फंड ट्रांसफर कर सकते हो किसी भी तरह का, या फिर क्विक एक्शन के अंदर आके बहुत सी आपसे आपको ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से एक एक करके सारे के सारे ऑप्शन को आप अपने अकॉर्डिंग आप इस्तेमाल कर सकते हो। indianbank की जो Indsmart एप्लीकेशन है उसको आप किस तरह से फुल्ली तरीके से आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो, किस तरह से यूज कर सकते हो, ये आप जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स से कमेंट करके बताना, मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बहुत जल्द बना दूंगा। और उसके।